आप देख रहे हैं ट्रू मेडिकल आज हम रिव्यू करेंगे प्राइमकोट 100MG इंजक्शन के उपर इस इंजक्शन के बेनेफिट, साइड इफेक्ट, डोज कैसे लेनी हैं और किनकिन बातों का ध्यान रखना है कंपलीट जानकारी मिल जाएगी आज की इस वीडियो में तो वीडियो को एंड तक जरूर देखे और अगर आपने अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा दे क्योंकि हम सबी मेडिसीन को बहुती अच्छे तरीके से समझाते हैं तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं प्राइम कोर्ट इंजेक्शन मेक लोड कमपनी के दुआरा बनाये जाता है और 100 mg का इंजेक्शन होता है MRP इसका 40 रुपे के करीब होता है और इसके अंदर एक साल्ट होता है हाइड्रो कोर्टिसोन सोडियम सेक्सिनेट अब बात करते हैं इसके कुछ benefit के बारे में प्राइम कोर्ट कोर्टिकोस्टोइड इंजेक्शन है जो कि कई तरीके से यूज किया जाता है जैसे कि किसी को severe allergic reaction है allergy condition है या फिर कोई cancer की problem है तो ऐसी condition में प्राइम कोर्ट इंजेक्शन को यूज करते हैं इसके अलावा अगर किसी person को skin related कोई disorder है या ice related तो ऐसी condition में भी प्राइम कोर्ट इंजेक्शन को easily use करते हैं प्राइम कोर्ट इंजेक्शन इस तरह की सभी condition को आराम से ठीक कर देता है इंजेक्शन लगाने के 2-3 मिनट बाद ही आराम मिलना शुरू हो जाता है तो यह थे इसके कुछ benefit अब बात करते हैं dose के बारे में आप इसे muscles में या नस में दोनों ही तरीके से लगा सकते हैं तो यह थे इसकी कुछ dose अब बात करते हैं pre-cations यानि सावदानिया प्राइम कोर्ट इंजेक्शन को over dose में ना लगाए और किसी भी medicine को use करने से पहले एक बार उसकी expiry चेक कर ले तो यह थे इसकी कुछ pre-cations अब बात करते हैं side effect के बारे में common side effect की बात की जाए तो आपको थोड़ा pen हो सकता है swelling आ सकती है redness आ सकती है या थोड़ा mood change हो सकता है इस तरह के common side effect सामने आ सकते हैं उम्मीद करता हूँ पूरी जानकारी आपकी समझ में आ गई होगी तो यह थी प्राइम कोट 100 mg injection से related कुछ जानकारी आज की वीडियों बस इतना ही मिलते हैं किसी नहीं वीडियो के साथ वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें